Hello Ladies, जैसा कि मैंने आपको अपने पहले वीडियो में भी बताया था Ovulation Day वो दिन होता है जिस दिन की Egg Release होता है पूरे महिने में ये एक दिन ही होता है लेकिन क्या आप घर पे अपने आप से पता कर सकते हैं कि Ovulation Day कौन सा है तो चिंता ना करें आज मैं आपको कुछ पता रहे हूं टेप्स जिससे कि आप घर पे बैठे पता कर सकते हैं कि Ovulation Day आपका कौन सा है पहला मेथर्ड है Temperature जिस दिन Ovulation होता है उस दिन Body का Temperature लगभग Half Degree के करीब बढ़ जाता है तो आपको करना यह है कि रोजाना सुभह उठके आप अपना Temperature Body का नोट करें जिस दिन आपका Temperature आधा Degree के करीब जादा है वो दिन है आपके Ovulation का दिन कुछ लड़कियों को Ovulation Day के दिन पेट में हलका सा दर्ड होता है जिसको कि हम Ovulation Pain भी कहते हैं अगर आपको हलका सा दर्ड महीनी के बीच में किसी दिन है तो यही वो दिन है जिस दिन के आपको Ovulation Most Probably हुआ होगा Cervical Mucous यह सफेद पानी का Discharge Normally महिलाओं को होता है वो Ovulation देखके आसपास बतला हो जाता है स्ट्रेची हो जाता है और स्टिकी हो जाता है अगर आप यही नोट कर सके तो यही वो दिन है कि जब आपको Ovulation हुआ होगा इसके अलावा एक और तरीका भी है आजकल मार्केट में Ovulation Detection के किट्स भी आते हैं तो उसको आपको प्रेगनेंसी टेस्ट की तरह करना होता है आपने उसमें यूरीन डालना है और अगर दो लाइन आ गई है इसका मतलब है कि अभी आपके तरीके से नहीं पता कर सके तो उसको ovulation नहीं होता है सबकी body अलग होती तो इसलिए सबके experiences भी अलग होते हैं so stay informed and stay healthy